नमस्कार दोस्तों, मैं हूं navin kumar और आज की कहानी राजस्थान के कोटा जिले की है। राजस्थान में एक गांव है बूढ़ादीव। इसी गांव में सुमित यादव अपनी पत्नी रूपा यादव और उनकी चार साल की बेटी रोहिणी रहते थे। सुमित और रूपा की शादी को करीब छह साल हो चुके थे। इन छह सालों में रूपा एक बेटी रोहिणी की मां बन गई थी। सुमित सीधा साधा इंसान था। सुमित का दिन जहां मेहनत मजदूरी करने में बीतता था, वहीं रूपा का दिन मोबाइल देखकर गुजरता था। सुमित दिन भर काम करता और शाम को घर लौटकर खाना खाकर बिस्तर पर जा पड़ता था। रूपा जब रसोई का काम निपटाकर पति के पास आती तो वह नींद में खर्राटे भरता मिलता था। यह देखकर रूपा को गुस्सा आता था। वह दिन भर इसी सोच में रहती कि आज पति उसे शारीरिक सुख देगा, मगर रात में थकामांदा पति उसे सोता मिलता। सुमित कभी कभार ही रूपा से शारीरिक संबंध बनाता था, मगर रूपा चाहती थी कि उसे पति हर रात प्यार करे। वह पति से शर्म के मारे कह नहीं पाती थी। दिन बीत रहे थे। एक दिन रूपा किसी रिश्तेदार को मोबाइल पर फोन लगा रही थी, लेकिन फोन किसी और को ही लग गया और ये एक रॉन्ग नंबर था और ये रॉन्ग नंबर रुपेश नाम के शख्स को लगा था, जो जयपुर का रहने वाला था। रूपा को रुपेश से बात करके अच्छा लगा था। एक दूसरे से अनजान होने के बावजूद बातचीत करते रहे और उन दोनों ने एक दूसरे का नंबर भी सेव कर लिया। रॉन्ग नंबर से शुरू हुई इस बातचीत के बाद वह दोनों अक्सर फोन पर बात करने लगे और एक दिन दोनों ने फोन पर बातों ही बातों में प्यार का इजहार कर दिया और रूपा ने उसके प्यार को स्वीकार भी कर लिया। रुपेश को रूपा ने बता दिया था कि वह एक छह साल की बेटी रोहिणी की मां है। रुपेश ने रूपा से कहा कि वह रोहिणी को अपनी बेटी बना लेगा और पालन पोषण करेगा। रूपा यह जानकर बहुत खुश हुई कि उसका प्रेमी उसकी बेटी को अपना रहा है। वह उसकी प्यार भरी बातों के जाल में उलझती चली गई। वह भूल गई कि वह शादीशुदा और एक बेटी की मां है। रूपा रुपेश पर इतना विश्वास करने लगी कि वह पति का घर छोड़कर उसके पास जाने को तैयार हो गई थी। दूसरी तरफ सुमित बीवी की हरकतों से अनजान था। 11 नवंबर 2020 को भी हर रोज की तरह सुमित काम पर निकल गया। शाम को घर लौटा तो उसकी बीवी रूपा और बेटी रोहिणी घर पर नहीं थी। आस पड़ोस में सुमित ने बीवी और बेटी की खोजबीन की, मगर वे नहीं मिली। सुमित ने रूपा के मोबाइल पर भी फोन किया, मगर मोबाइल स्विच ऑफ था। सुमित कई दिन तक अपने स्तर पर बीवी और बेटी की खोजबीन करता रहा। जब उनकी कोई खोज खबर नहीं मिली तो थक हार कर वह 16 दिसंबर 2020 को बुढ़ादी थाने पहुंचा। सुमित ने थाना प्रभारी अविनाश कुमार को सारी बात बताकर पत्नी और बेटी रूपा की गुमशुदगी लिखा दी। गुमशुदगी दर्ज होने के बाद भी पुलिस को कोई भी सुराग नहीं मिला। रूपा को खोजने के लिए इटावा डीएसपी विजय शंकर शर्मा के निर्देशन व थाना बुढ़ादीत थाना प्रभारी अविनाश कुमार के नेतृत्व में एक पुलिस टीम गठित की गई। पुलिस टीम ने मामले की जांच शुरू की। तकनीकी जांच और मुखबिर से पता चला कि सुमित की पत्नी रूपा जयपुर जिले के थाना मनोहरपुर के गांव उदावाला में प्रेमी रुपेश के साथ रह रही है। पुलिस टीम ने 13 मई 2021 को सुमित की पत्नी रूपा और उसके प्रेमी रुपेश को हिरासत में ले लिया, लेकिन रूपा के साथ उसकी बेटी रोहिणी नहीं थी। रूपा और रुपेश से पुलिस टीम ने रोहिणी के बारे में पूछताछ की। रूपा ने बताया कि रोहिणी अपने दादा दादी के पास है। जब पुलिस ने पता किया तो दादा दादी के पास रोहिणी नहीं थी। तब पुलिस ने रुपेश से और रूपा से अलग अलग पूछताछ की। रूपा ने बताया कि रोहिणी को बस स्टैंड पर अकेली छोड़ दिया था, लेकिन पुलिस को उसकी बातों पर यकीन नहीं था। इस कारण पुलिस ने गुमराह कर रहे रुपेश और रूपा से कड़ी पूछताछ की तो दोनों ने रोहिणी की हत्या की बात कबूल ली। रूपा को जब पता चला कि उसके प्रेमी ने रोहिणी की हत्या को स्वीकार किया है, तब रूपा भी टूट गई। उसने भी बेटी की हत्या का गुनाह कबूल कर लिया। प्यार की खातिर मासूम बेटी की हत्या की बात सुनकर पुलिस भी आश्चर्यचकित रह गई। पूछताछ करने पर रूपा की एक ऐसी कुमाता वाली छवि उभर कर सामने आई, जिसने अपने से 20 बरस बड़े प्रेमी रुपेश की खातिर इकलौती बेटी की हत्या कर उसका शव जंगल में फेंक दिया। दोनों आरोपियों से की गई पूछताछ के बाद एक कहानी सामने आई। सुमित यादव से रूपा की शादी हो जरूर गई थी, लेकिन वह उससे खुश नहीं थी, क्योंकि वह उसकी शारीरिक जरूरत को नहीं समझता था। इसीलिए वह अपने पति को पसंद नहीं करती थी। रूपा छह साल की बेटी की मां हो गई थी, लेकिन वह इतनी खूबसूरत थी, कोई भी मर्द उसे पाने को बेताब हो उठता था। 11 नवंबर 2020 को पति सुमित के काम पर जाने के बाद अपनी बेटी रोहिणी को लेकर बोरखेड़ा से जयपुर आ गई, जहां से रुपेश रूपा और रोहिणी को लेकर अपने गांव आ गया। रूपा और रुपेश पति पत्नी की तरह रहने लगे। रुपेश ने आस पड़ोस में कहा कि उसने रूपा से लव मैरिज की है। रुपेश अधेड़ उम्र का था, वहीं रूपा जवान थी। रूपा जैसी सुंदर प्रेमिका पाकर रुपेश खुश था। रुपेश ने रूपा को तन का सुख दिया। रूपा अपने प्रेमी की दीवानी हो गई। अधेड़ उम्र में जब जवान प्रेमिका मिली तो वह रोजाना अपनी हसरतें पूरी करता। दोनों मौज मस्ती से दिन गुजार रहे थे। 9 जनवरी 2021 की शाम रोहिणी सीढ़ियों से गिरकर घायल हो गई। अगले दिन 10 जनवरी को रोहिणी को रुपेश और रूपा शाहपुरा अस्पताल ले गए। डॉक्टर ने रोहिणी को देखकर कहा कि उसे जयपुर ले जाओ। इस पर रुपेश व रूपा रोहिणी को उदावाला घर ले आए। रुपेश ने रूपा से कहा, अगर रोहिणी को जयपुर ले जाएंगे तो लाखों रुपए इलाज में खर्च होंगे। इसके बाद भी क्या पता रोहिणी बचेगी या नहीं। ऐसा करते हैं कि पैसा बचाने के लिए रोहिणी को ही मार डालते हैं। इस पर रूपा ने उसका साथ दिया। उसी रात नंदिनी को सोते हुए शाल मुंह पर दबाकर रूपा और रुपेश ने मार डाला। रात भर लाश वहीं पड़ी रही।
अगले दिन 11 जनवरी 2021 को रोहिणी का शव लेकर रुपेश और रूपा अलवर जिले के जंगल में पहुंचे और सुनसान जगह पर डालकर वापस उदावला लौट आए। शाम को उदावला आने पर रुपेश के आस पड़ोस के लोगों ने जब रोहिणी के बारे में पूछा, रूपा ने अपनी छह बरस की बेटी को मारने के बावजूद रूपा सामान्य बनी रही। उसके चेहरे पर शिकन तक नहीं थी। उल्टे वह तो अपने को आजाद महसूस कर रही थी। उधर रूपा और रोहिणी के 11 नवंबर 2020 को घर से गायब होने पर रूपा का पति सुमित यादव दोनों की रिश्तेदारी में एक महीने से ज्यादा समय तक खोजबीन करता रहा। जब कहीं भी बीवी और बेटी का पता नहीं चला, तब वह थकहार कर 16 दिसंबर 2020 को थाना बुढ़ादीत पहुंचकर बीवी रूपा और बेटी रोहिणी की गुमशुदगी दर्ज कराई। अगर रूपा और रोहिणी के गायब होने के तुरंत बाद अगर सुमित पुलिस थाने में गुमशुदगी की प्राथमिकी दर्ज करा देता और पुलिस समय पर कार्रवाई करती तो रोहिणी जिंदा होती। रुपेश और रूपा से पूछताछ के बाद पुलिस ने उन्हें कोर्ट में पेश किया, जहां से उन्हें जेल भेज दिया गया। आज की दूसरी कहानी मध्य प्रदेश की है। ये बात 2023 की है। 13 अप्रैल की रात के 9 बजे का वक्त था, जब कुरवाई टीआई राजकुमार यादव के सामने 24 वर्षीय लड़की आकर खड़ी हुई। अपने 24 वर्षीय भाई ऊदल बागड़ी के दो दिन से लापता होने की बात बताई। पुलिस को मामला गंभीर नजर आने पर थाने में गुमशुदगी का मामला दर्ज कर दिया। रिपोर्ट लिखवाने को आई ऊदल की बहन से पूछताछ की तो उसने बताया कि मुझे शक है कि मेरे भाई की लापता हो जाने के पीछे मोहल्ले में ही रहने वाली युवती शबनम का हाथ है, क्योंकि ऊदल और शबनम के बीच कई साल से गलत रिश्ता चल रहा था। दोनों एक बार कुरवाई छोड़कर भाग भी चुके हैं। टीआई श्री यादव ने फरियादी की पूरी बात सुनकर अपने स्तर पर जानकारी जुटाई, क्योंकि यूं किसी शादीशुदा महिला पर हाथ डालना ठीक नहीं था। पुलिस ने ऊदल और संदिग्ध शबनम के मोबाइल की कॉल डिटेल निकाली, जिसमें पता चला कि ईद के रोज रात 11 बजे शबनम ने ऊदल के मोबाइल पर फोन किया था, जिसके कुछ समय बाद ऊदल का मोबाइल शबनम के घर के पास लोकेशन दिखाने के बाद बंद हो गया था। इसलिए पूरे मामले की जानकारी एसडीओपी मनीष राज और एसपी विदिशा दीपक शुक्ला को देने के बाद टीआई कुरवाई ने शबनम को पूछताछ के लिए उठा लिया। महिला पुलिस की मदद से उसके साथ पूछताछ की गई, जिसमें पहले तो वह ऊदल की मौत के बारे में उसका कोई संबंध होने की बात से मना करती रही, लेकिन कुछ समय के बाद उसने अपना अपराध स्वीकार करते ऊदल की हत्या करने के बाद उसका शव जरगुआ नाले में फेंकने की बात स्वीकार कर ली, जिससे पुलिस एक टीम के साथ शबनम को लेकर जरगुआ नाले पर पहुंची, जहां बोरे में बंद ऊदल की लाश बरामद कर ली गई। शव के बाहर आते ही मौके पर मौजूद भीड़ ने उसकी शिनाख्त वार्ड नंबर दो माताबाग निवासी ऊदल बागड़ी के रूप में कर दी। ऊदल की हत्या की खबर फैलते ही कुरवाई की बागड़ी समाज में गुस्से की लहर फूट पड़ी।
लोगों का मानना था कि ऊदल जैसे स्वस्थ व्यक्ति की हत्या अकेले शबनम जैसी नाजुक युवती नहीं कर सकती। लेकिन शबनम से पूछताछ की, जिसमें पहले तो वह अकेले ही ऊदल की हत्या कर शव को ठिकाने लगाने की बात करती रही। लेकिन जब पुलिस ने उससे अच्छे ढंग से पूछताछ की तो वह टूट गई और पूरे मामले में अपने पति के अलावा कुरवाई में ही रहने वाले अपने अम्मी अब्बू भाई और शौहर के एक दोस्त के इस हत्याकांड में शामिल होने की बात स्वीकार कर ली, जिससे पुलिस ने तुरंत दबिश देकर शबनम के अम्मी अब्बू भाई और उसके पति के दोस्त को गिरफ्तार कर लिया। इसके बाद अपनी कहानी सुनाते हुए शबनम ने बताया, मेरा मायका कुरवाई में ही है, इसलिए उदल को मैं निकाह से पहले से जानती ही नहीं थी, बल्कि हम लोग कच्ची उम्र में ही प्यार के लगभग सारे पाठ पढ़ चुके थे। लेकिन इस बात की जानकारी घर वालों को लग गई तो उन्होंने मेरा निकाह बीना में रहने वाले एक युवक से करवा दिया। लेकिन मेरा शौहर एक नंबर का कामुक इंसान था। वह दिन रात मुझे बिस्तर पर लेकर पड़ा रहता था, जिससे जब मेरी तबीयत बिगड़ने लगी तो मैं उसे छोड़कर वापस मायके आकर रहने लगी। बीना में शौहर को छोड़कर कुरवाई आते ही मेरे संबंध पास के मोहल्ले में रहने वाले युवक से बन गए, जिसके साथ मैंने निकाह कर लिया। मेरे बीना से वापस आकर एक अन्य युवक के साथ निकाह कर लेने की बात जब ऊदल को पता चली तो वह काफी नाराज हुआ। उसका कहना था कि वो मेरे साथ निकाह करने राजी था, लेकिन मैं जानती थी कि मजहब अलग अलग होने के कारण ऊदल के साथ मेरा निकाह कर सुखी रहना संभव नहीं था। बहरहाल दूसरा निकाह कर लेने के बाद भी ऊदल मुझे हमेशा हसरत भरी निगाहों से देखता रहता था। लेकिन निकाह के बाद शुरुआती सालों में तो मैं अपने दूसरे शौहर से खुश थी, लेकिन कुछ समय के बाद मैंने एक बार फिर अपने सबसे बड़े आशिक ऊदल से चोरी छुपे मिलना शुरू कर दिया। ऊदल था भी बड़ा दिलदार, जो मेरा खूब ख्याल रखता था और बेहद प्यार भी करता था। वह दिलेर भी था, इसलिए यह जानते हुए भी कि पकड़े जाने पर कस्बे में बवाल मच जाएगा, वह मौका मिलते ही मेरे घर में घुस आता था, जिससे हमारे बीच जिस्मानी सुख का लेन देन एक बार फिर शुरू हो गया। लेकिन फिर एक दिन जब मैं अपने आशिक के साथ हमबिस्तर थी, तभी मेरा शौहर वहां आ गया और उसने मुझे आशिक के साथ रंगे हाथ पकड़ लिया। विवाद तो होना ही था, लेकिन ऊदल एक कदम आगे निकला। उसे मुझे साथ भाग चलने को कहा, जिससे उसी रात हम दोनों कुरवाई से भाग गए। घर से भागने के बाद के कुछ दिन मैंने अपने आशिक के साथ खूब खुशियों भरे बिताए, लेकिन यहां शौहर ने पुलिस को खबर कर दी थी। पुलिस ने मुझे खोज निकाला, जिससे मुझे वापस शौहर के साथ भेज दिया गया। जिसके बाद मेरा शौहर बात बात पर मुझे उद्दल के नाम का ताना देकर मारपीट तक करने लगा था। इसी बीच मैंने एक बेटे को जन्म दिया तो पति ने नया बखेड़ा खड़ा कर दिया। उसका आरोप था कि मेरी संतान उसका नहीं बल्कि मेरे आशिक ऊदल का खून है। जब तक बात मेरे तक सीमित थी, मैं अपने आशिक के लिए शौहर का हर जुल्म बर्दाश्त कर रही थी, लेकिन मेरे बेटे पर लगा आरोप मुझे सहन नहीं हो रहा था। मैं बेहद परेशान थी, लेकिन ऊदल को अपनी जिस्मानी भूख की पड़ी रहती थी। वह आए दिन मौका देखकर घर आकर मेरे ऊपर हमबिस्तर होने के लिए दबाव बनाने लगता।
इससे धीरे धीरे मेरा ऊदल से क्या हर मर्द से मन ऊबने लगा था। मुझे समझ में आ गया कि औरत की भावनाओं से इन मर्दों को ज्यादा कुछ लेना देना नहीं होता है। उनकी अपनी जरूरत पूरी होनी चाहिए, फिर औरत का मन हो या न हो। इसी बीच अचानक मेरे शौहर ने एक बार फिर ऊदल को घर से निकलते देख लिया। इस पर उससे काफी शोर शराबा किया और शौहर ने मुझे उसे या ऊदल में से किसी एक को चुन लेने के लिए कह दिया। उसका कहना था कि अब वह बर्दाश्त नहीं कर सकता। मुझे या तो ऊदल हो छोड़ना होगा या शौहर को। मैंने शौहर को चुनकर ऊदल से दूर जाना शुरू कर दिया, लेकिन ऊदल मानने तैयार नहीं था। वह बार बार मेरे साथ आकर पुराने रिश्ते को जीने की कोशिश करता रहता था। इसी बीच मुझे ध्यान आया कि किसी और रोज आए या न आए, ऊदल ईद के दिन अवश्य ही मुझसे मिलने आएगा। इसलिए मैंने उस रोज उसका काम खत्म करने की ठान ली, क्योंकि इसके बिना उससे छुटकारा नहीं मिलने वाला था। यह बात मैंने अपने शौहर को बताई तो वह भी राजी हो गए। इसलिए मैंने उदल से कहा कि ईद पर वो उसी समय घर आए जब मैं उसे बुलाऊं। इसके बाद योजना अनुसार मैंने उसे लगभग 11 बजे रात फोन करके घर आने को कहा। इस पर ऊदल ठीक समय पर मेरे घर आ गया और ईद के बहाने मुझसे नजदीकी की मांग करने लगा। मैंने भी उसे बहलाए रखा और इसी बीच मौका पाकर छुप कर बैठे शौहर के साथ हम दोनों ने उसका काम तमाम कर दिया। इसके बाद पूरे 24 घंटे तक ऊदल की लाश हमारे घर में पड़ी रही। दूसरे दिन लाश को हम दोनों ने मेरे अम्मी अब्बू और भाई तथा शौहर के एक दोस्त की मदद से रात में बोरे में बंद कर नाले में फेंक दिया। इसके बाद पुलिस ने सभी आरोपियों को हिरासत में ले लिया और विस्तृत पूछताछ शुरू की। शबनम ने अपने बयान में बताया कि कैसे उसने अपने परिवार और पति के साथ मिलकर ऊदल की हत्या की योजना बनाई थी। पुलिस को शबनम के मोबाइल से ऊदल के साथ की कई तस्वीरें भी मिली, जो उनके लंबे संबंधों की पुष्टि कर रही थीं। मामले की गहन जांच के दौरान शबनम के पति और परिवार के बाकी सदस्यों ने भी अपराध में अपनी भागीदारी कबूल कर ली। शबनम ने अपने पति को भरोसा दिलाया था कि ऊदल के मरने के बाद उनके रिश्ते पर कोई खतरा नहीं रहेगा। हालांकि समाज और कानून की नजर में उनका अपराध स्पष्ट था। पुलिस ने हत्या में इस्तेमाल किए गए हथियार और अन्य सबूत भी बरामद किए, जो इस साजिश को पूरी तरह से उजागर कर रहे थे। जल्द ही पुलिस ने इस पूरे गिरोह के खिलाफ हत्या, साजिश और अन्य संबंधित धाराओं में केस दर्ज कर लिया। यह कहानी हमें रिश्तों में ईमानदारी और जिम्मेदारी का महत्व समझाती है। जब इंसान अपने स्वार्थ, आकर्षण और इच्छाओं में अंधा होकर दूसरों की भावनाओं और जीवन के साथ खिलवाड़ करता है, तो इसके परिणाम अक्सर दुखद होते हैं। शबनम और ऊदल के बीच का रिश्ता एक ऐसी ही कहानी को बयां करता है, जहां रिश्तों की हदों को पार कर दोनों ने न केवल अपनी बल्कि अपने परिवारों की जिंदगी में भी तूफान ला दिया। इस कहानी का सबसे बड़ा संदेश यही है कि किसी के साथ धोखा, नाजायज संबंध और झूठ की बुनियाद पर टिके रिश्ते एक न एक दिन बिखर ही जाते हैं। खुद को सही रास्ते पर रखना और दूसरों की भावनाओं का सम्मान करना ही इंसान को विनाश से बचा सकता है। कानून और समाज से छुपकर किए गए गलत काम एक न एक दिन उजागर होते ही है।
और तब उन्हें छुपाने का कोई रास्ता नहीं बचता। हमारा उद्देश्य है कि लोग इन कहानियों से सीख लें और ऐसे रास्तों पर चलने से बचें। अपनों को नुकसान पहुंचा सकते हैं। यह कहानी एक चेतावनी है ताकि हम सब मिलकर अपने समाज को बेहतर बना सकें। इसी तरह की सच्ची घटनाओं और सीखों के साथ मैं फिर लौटूंगा। तब तक के लिए सुरक्षित रहे, सतर्क रहे और ध्यान रखें कि किसी भी संदिग्ध स्थिति में सही कदम उठाना कितना जरूरी है।